प्यारे बच्चों वेल्कम टू सिविलेन क्लासेस प्रिवेस लक्चर में हम बात किये थे लिनियर डिफ्रेंशल एक्वेशन क्या होता है और उसको किस तरीके से हम लोग पहचानेंगे हमने वहाँ पे दो चीज बच्चों सिखा था एक सिखा था लेनियर इन य, दूसरा सिखा था अमने लेनियर इन एक्स हना तो चलिए उसी प्याधारी कुछ कुछ क्वेश्टन प्यारे बच्चों हम लोग करते हैं तो देखियाँ क्या क्या क्याइट क्वेश्टन आय। सबसे पहले तो इसको आप फॉर्मेट में ले आईए पाचान लेजिए कि क्या यह लिनियर इन वाय है या लिनियर इन एक्स है ठीक है न बच्चों तो यह चीछ आप जब कुश्टन्स प्रैक्टिस करोगे तो आपको अपने आप त्लियर हो जाएगा कि कोई भी इसमें लगाना परेगा है यह यह लिनियर इक्वेशन का कुश्टन्स यह जब आप प्यारे बच्चों प्रैक्टिस करोगे तो आपको यह सारे चीज क्लियर हो जाएगे ठीक है तो कि एक्जाम में कभी लिख करके नहीं आता यह होमोजीनियस का कुश्टन है यह आपका य इस तरह का एक्वेशन है डी वाई डी एक्स प्लस आपका पी वाई इक्वल टू क्यू है पी और क्या है प्यारे बच्चों आपका एक्स का फंक्शन होना चाहिए या कोई कॉंस्टेंट होना चाहिए देखते इस कुश्टन को तो अभी इस फॉर्मेट में नहीं ऐसा करत एक्स कॉसेक्स से हम तुरू और क्या करते डिवाइड कर देते क्या मिलेगा आपको डी वाई डी एक्स ठीक है पलस यहां प्यार जाएगा वाई और देखिए ब्राकेट के अंदर जाएगा इस ते डिवाइड हो जाएगा यह एक्स साइन एक्स पलस आपका हो जाएगा इसको थोड़ा सिंप्लिफाइब कर लेंगे आपका देखिए डीवाइब डी एक्स पलस वाई इसको आप अलग लग कर दो प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा एक्स एक्स केंसील साइन वाई कॉस हो जाएगा आपका टेन एक्स और यहां से देखिए कॉस कॉस केंसील वाई एक्स हो जाएगा इक्वाल टू यहां पर आपका हो जाएगा एक्स कॉस एक्स ठीक है अब इस इक्वेशन से इसको कंप्रिजन करो तो देखो तो क्या है पी के है आपका function of a x1 a clear है तो अब यह format पर गया मतलब हमको पता चल गया कि यह linear in y है तो जब linear in y है तो सबसे पहले इसका हम लोग निकालेंगे integrating factor आपको याद होगा हमने क्या बोला था e to the power p dx होता है ना रखिए value तो क्या हम लगा e to the power integration पी का value आपका 10x plus one by x है की नहीं है चलिए अब इसको हम लोग integrate करेंगे प्यारे बच्चों 10x का integration क्या होता है बोलिए लॉग 6x ठीक है नहीं प्लस one by x का होगा log x क्लियर है अब देखो यहां से e to the power log m plus n log m by n यानि यह क्या होता है प्यारे बच्चों से x divided by आपका क्या हो जाएगा कि सॉरी कि एक मिनट प्यारे बच्चों आपका जो integration नहीं सब्सक्राइब तो से एक्स divided by x क्लियर है ना आप यहां पे लॉग का फर्मूला लगा देंगे तो देखे तो क्या हो जाएगा लॉग यहां पे बेस यहां पे भी बेस सी कैल्कुलस में आपका यह हो जाता है मतलब इंट्रिगेटिंग फैक्टर आपका निकल गया शीक एक्स डिवाइड़ वाइड़ एक्स हो गया पैरे बच्चों तो यह से सेखे दिवाइड वाइड़ आपका निकल गया इंट्रिगेटिंग फैक्टर आभ हम लोग इसका सवलूशन हाथ तो स्लूशन इज क्या होुचन ? य इंट्रिगेटिंग इंट्रिगेटिंग देंगे उसके बाद प्यारे बच्चों आपका क्या हो जाएगा क्यू क्यू का वैलू है वान बाई कॉस एक्स एक्स कॉस एक्स मल्टीप्लाइं इंट्रिगेटिंग फैक्टर क्या है इंट्रिप्लाइं इंट्रिगेंटिंग ट्रक्टर और एक्स डिएक्स और यहां पर कॉंस्टन्ट से वह यहां पर तो मघंच मीनट इस म्मीनट पिसित्य सप्पर सब्चल्च यहां पうわई एक्स एक्षेब मघंड़ में आपका दिखिए यह सिक एस फ्लस लॉग MONS यह हो जाएगा आपका e to the power x cx ठीक है ना log x cx यहाँ पर दियान देज़ेगा log m plus log mn होता है तो यहाँ से देखिए आपका हो जाएगा यह आपका जब log हंट जाएगा तो क्या हो जाएगा log x cx ठीक है ना x cx हो जाएगा और अब देखिए थोरा सा इसको करेक्ट कर लेंगे तो इंट्रिगेटिंग फैक्टर आपका क्या निकल गया इंट्रिगेटिंग फैक्टर आपका निकल गया x cx ठीक है अब हम लोग यहाँ पर सॉलूशन की बात करेंगे तो पता यह सॉलूशन इस वाई इ x cx multiply क्या लिखेंगे x cx हाना आप देखो यह x और x कंसील हो गया इस को उपर ले जाओ प्यारी बच्चों यह हो जाएगा आपका xy cx इधर हो जाएगा इंट्रिगेशन के अंदर स्क्राइब दिए यहां पर दिए चुट गया है पलस कंस्टेंट आपको पता है स्क्राइब इंट्रिगेशन क्या होता है यह नि फाइनल आंसर यह दिए हम लोग बात करेंगे xy cx बराबर आपका क्या हो जाएगा ठीक है न तो देखो आप पलस यहां पर इस तरह से कोई सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद हम लोग क्या करते हैं उसके बाद आप सुलूशन में रख दो आपका आंसर आजाएगा ठीक है चलिए नुक्तिए इसको देखें प्यारे बाद्चों सटेंड कुस्चन है x प्लस 2yq dy by dx is come to y with x ब्रैकेट में है 1 equal to 0 प्यारे बाद्चों यह कंडिशन दिया हुआ इसमें हम लोग बाद में बात करेंगे पहले हम लोग यह आपका differential equation है इसका solution हम लोग find out करते हैं यह जब भी आपका boundary condition दिया हुआ रहता है question में it means यह constant जो आता उसको निकालने के लिए दिया जाता है ठीक है तो चले यहाँ पे आप दिखिए यदि प्यारे बच्चों इस टर्म को उधर भेज देंगे हाना इस टर्म को उधर भेज देंगे तो मेरा कोई काम नहीं होगा क्योंकि y divided by x plus 2yq अना तो अलग भी नहीं करते हैं ऐसा करते हैं हम लोग पहले इसको cross multiplication आप इस equation को ऐसे करो इस dx को धर ले जाओ y को इधर ले आओ इसको ऐसे लिखेंगे dx upon dy प्यारे बच्चों हमने इसको cross multiplication किया देखो आप क्यो हो जागा x plus आपका यह जगा 2yq divided by क्या हो जागा y simple है इस y को इधर बेजो dx को इधर बेज़ो फिर इस dy को इधर बेज़ देना तो dx divided by dy अब यहां पे दिहान से देखिए आप इसको हम लोग अलग लग करेंगे देखिए क्या हो जगा xyy plus यहां पे देखिए क्या हो जगा 2y square आप प्यारे बच्चों आप यहां पे इसको इधर बेज़ दो dx और इस वाले टर्म को इधर बेज़ेंगे तक माइनस में आएगा आप इसको लिखेंगे पलस माइनस x आप ऐसा लिखेंगे इन्टू x इक्वाल टू इधर देखो क्या हो जगा 2y square आप प्यारे बच्चों आप कंप्रिजन किजिए जब हम आप बताए थे linear in x इसका क्या format होता है dx upon dy plus आपका px is called to q where p and q is a function of y only or constant क्या देखिए ये आपका क्या है p है और ये प्यारे बच्चों आपका क्या है q है यह किस में आ गया linear in x में तो जब linear in x में आ गया तो आपको पहजानना पड़ेगा direct आपको नहीं दिया रहेगा आपको कुछ सोचना पड़ेगा करना पड़ेगा कि क्या करें कि यह आपका standard format में आ जाए तो बताए यहां पे integrating factor क्या हो जाएगा e to the power हमने क्या बोला था p dy पी का value यहां पे रखेंगे प्यारे बच्चों तो आपका यह हो जाएगा e to the power integration minus one by y dy देखिए क्या हो जाएगा e to the power minus बाहर one by y का क्या हो जाएगा log y होगा तो अब यदि हम लोग यहां से आगे solve करें देखो प्यारे बच्चों आपका यह क्या हो जाएगा integrating factor integrating factor आपका हो जाएगा if equal to यह आजाएगा log y is minus one को अंदर कर दो तो यह हो जाएगा e to the power आपका log y पे power minus one यहां से integrating factor आगया properties लगा देंगे हम लोग लोग का तो यह हो जाएगा one by y clear ना चलिए आप इसका solution देखिए क्या हो जाएगा solution is ठीक है ना तो प्यारे बत्वेदी हम लोग इसका solution की बात करेंगे तो solution इसका क्या हो जाता एक्स इंटू एक्स में नहीं लिनियर तो क्या हो जाएगा एक्स इंटू इंट्रिगेटिंग फ्रक्टर क्या हो जाएगा one by y equal to integration q q का value क्या है two y square into one by y integrating factor dy प्लस क्या हो जाएगा constant अब इसको कर लिजी क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों उधर transfer करें तो यह एक्स बराबर हो जाएगा y into y q plus c y यह आपका हो जाएगा general solution but question में आपका condition दिया हुआ है x bracket में one इसका मतलब है at y is equal to one पे x का value क्या है प्यारे बच्चों 0 रख दीजिए दोनों value रखेंगे तो देखे तो यह क्या मिलेगा x का value 0 और यहां पे देखे y का value 1 है और प्लस यह हो जाएगा c multiply one यहां से c का value क्या आजाएगा आपका इस minus one बराबर आपका हो जाएगा c बराबर minus one आप इसको इस equation में रख देंगे तो प्यारे बच्चों आपका final solution आजाएगा x बराबर y q minus y के लिए आना यह आपका final answer आना इस तरीके से कोई भी यदि आपका question दिया हुआ है उमीद करते हैं आप solve कर लेंगे ठीक है तो आपका condition दिया हुआ boundary condition तो उसको apply करने आना चाहिए एक्स ब्राइकेट 0 मतलब x इस function of y और y बराबर क्या है 1 हमने रखा y बराबर 1 पे x का value 0 इसमें रख दीजिए यहां से c का value निकला minus 1 और इसमें रख देंगे तो आपका क्या हो जाएगा इसमें रखने के बाद आपका फैलन्स परूशन हो गया एक्स इसकल्टो वाइक्यू माइनास वाइट चलिए चलिए और चलिए देखिए दूसरा कोशेन है प्यारे बच्चों से कट्टो वाइप प्लस साने टिक है आप देखो इसको सेक से डिवाइड कर दो यह हो जाएगा आपका डिवाइवाइड दिवाइड्ड़ इसकल्टो वाइड यहां पर देखिया आपका tremendous divided by करा दिए इसको अपर रिंज कर लूए अई ओपर ले जाएंगे सस्रक्टिक पै इसको आप यहाँ पे तो y plus 6x है ना प्लस क्या हो जाएगा sin x by 6x यह देखिए आपका minus cos x इंटू y इधर प्यारी बच्चों आपका sin by 6 आएगा तो sin by 6 आएगा तो यह से को उपन ले जाएगे तो यह हो जाएगा आपका sin x into cos x हो जाएगा कि नहीं होगा के लिए आप देखिए इसको इंदी compare करेंगे तो आपका यह होता डी वाइवाई डी एक्स प्लस आपका हो जाएगा प्यार क्या राणी क्या माइनस-कॉस ऐक्स टीके स्क चिए क्या हो जाएगा मैनस कहए तो आघू लोग यहां है इंदीगेटिंग सप्टर RAW तो आप प्यारे बच्चों स्ट्रूसन यह हो जाएगा हाना इक्वल टू इंट्रिकेशन क्यों का वेलू रखेंगे यहां पर साइन एक्स इंटू कॉस एक्स ठीक है और यह जाएगा इन्टू इंट्रिकेटिंग फेक्टर एटू दी पावर माइनस साइन एक्स डी एक्स क्लियर आप यारे बाद चो इसको हम लोग क्या करेंगे इ कि चर्णिजिये इसको इंट्रिकेट तो यह जाएगा वाई इंटू इन्टू इटू दी पावर माइनस साइन एक्स ठीक है न एक्वाल टो अब देखो इसको इन्टेगेट करने के लिए इसा करते हैं साइन अग्स को अपन पूट कर देते हैं हैं तो प्यारी बत्च्यों पलस सी अब यहां पर हम लोग पुट कर देते हैं साइनेक्स इसकल टूर्टी के लिए रहना साइनेक्स इसकल टूर्टी जैसे आप पूट करेंगे आपने इंट्रीकेशन में सब्स्टीचूसर बढ़ा होगा सब्स्टीचूसर यहां पर लगेगा प्यारे बच्चों आपका सब्स्टीचूसर लग जाएगा तो देखो तो यह क्या हो जाएगा आपका पूट साइनेक्स बराबर टी तो दोनों से डिफ्रेंचेल लिजे क्या हो जाएगा माइनस कॉस एक्स डी एक्स बराबर हो जाएगा आपका डी टी तो यहां से आप कॉस एक्स डी एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस डी टी रखेंगे यहां पर इधर वाले में तो कु मैनस और बाहर और यह इसमें हम लोग बया पर घंगे तो थो जाएगा आपका सप्दों करके बाहर पर्स बीट सिर्दिकेशन ही खिरणगे यहाँ पर. होता माइनस इंट्रिकेशन का साथ जिसको छो रहा था टी को इसका डिफ्रेंसेशन वन इसको लिखेंगे प्यारे बाद चुछ अंदर मैनस होगा इसको पलस कर देते हैं इतुदी पावर मैनस टी उमीद करेंगे कुश्चन आपको समझ में आ रहा होगा आप रखें यहां प कर देंगे आव यहां पर वैलुर रख देंगे आप वैलू रखोगे तो वह क्या है आपका YES मैनस पंदर भीर दूआ क्या टी उन्टी थी पावर माइनस मistant कि और यह मैनस- प्रश्च हो जाएगा इसदीक टी पावर माइनस टी तो अब यहां से इतुदीटीकावर मैनस constant और प्यारे बच्चों यह y into a to the power minus sin x यह होगा यहाँ पे यह नहीं हम लोग बात करें यहाँ पे तो final solution क्या होगा तो प्यारे बच्चों इधार आपने लिख लिया होगा देखें यहाँ पे तो final solution की एदी हम लोग बात करें तो देखें यह होगा y multiply e to the power minus sin x ठीक है ना y into है ना और यह होगा equal to e to the power minus sin x into one plus sin x ठीक है ना और plus आपका क्या होगा c यह होगा आपका final solution ठीक है ना ऐसा मत करना इसको इसको कर देना आपने करें फिर यह इसके साथ आजागा यह इसको आप e to the power minus sin x से डिवाइट कर दो यह जगा y बराबर यह जगा one plus sin x ठीक है ना इसके साथ यह चला जागा और यह जागा c divided by e to the power minus sin x इसको लिख सकते हो c to the power क्या sin x इस तरह से आप final answer इसका दे सकते हो ठीक है प्यारे बच्चो इस तरह से दी कोई भी questions आपका आता linear in x आजाए linear in y आजाए ता आप solve कर सकते हो ठीक है रहा चलिए इसको नोट के ज़िए ज़र्दे से देखें प्यारे बच्चों कुष्चन है आपका कॉस स्क्वाइर कॉस स्क्वाइर एक्स डी वाइवा डी एक्स प्लस वाइप्लस टेन एक्स है यह कुष्चन को श्रूब करना आपको समझ में आ रहा है यह linear in y है या linear in x देखें बताइए क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों यह linear in आपका y है ठीक है ना कॉस स्क्वाइर एक्स से आप क्या कीजिए इधर डिवाइड कर दीजिए इधर देखें आपका हो जाएगा डी वाइवा डी एक पलस यह उपर जाएगा आपका क्या हो जाएगा शेक स्क्वाइर एक्स हाना y और यह जाएगा देखें इसको सिंप्लिफाइद हम लोग कर लेंगे आइसा करते हैं 10 और यह उपर चला जाएगा 10 को आप लिखोंगे sin by cos q हो जाएगा ना तो प्यारे बच्चों यह हो जाए यानि यह देखें आपका क्या हो जाएगा डीऊ वाई वाई टीए एक्स पलस से कस्क्वाइर एक्स वाई सकनर्टो यह उपर चला जहएगा यह जाएगा दी एक्स osis s Abraham टीनकल देखेंगे क्या हो जाएगा तो Hole देखेंग आरा क्या है आ ऐसा करते हैं हम लोग यहीं लिख लिते हैं यह बात है यहाँ पर यह जागा आपका 10x divided by स्कॉस स्क्वाइर एक्स हाना इनटु इटू दी पावर आपका इन एक्स इटू दी पावर टेन एक्स इस प्यारे बाट्चों क्यों हो जागा हमने यहाँ पर तोडिया था कोई जरूरत नहीं है देखो यहें से देखिए आपका हम लोग तो यह प्यारे बच्चों आपका हो जागा वाइन टू इटू दी पावर आपका क्या हो जागा यह हो जाएगा 10x into sick square x into e to the power 10x dx आद यहां से देखिए हम लोग यहाँ पे 10x को put कर दे 10x को यहाँ पे प्यारे बच्चों हम लोग यहाँ पे t substitute करें दोनों सा डिफेंचर लेंगे sick square x dx आद इधर हो जाएगा dt यहाँ यह sick square x dx के जगा पे dt फाइनली देखिया आपका आ रहा एटू दी पावर 10x का साइन देंगे आप देखो 10 को आपने टी इंटू क्या जाएगा e to the power t और इसके जगा पे आपका हो जाएगा dt इधर constant जोरेंगे ठेके ना अब इसमें बाइपार्ट लगा दो यह फर्स्ट और यह क्या पावर t common आजाएगा क्योंकि e to the power t का integration e to the power t होगा तो क्या हो जाएगा आपका t minus 1 और t का value रग दो यह हो जाएगा प्यारे बच्चो e to the power 10x इंटू 10x-1 और यह हो जाएगा y इस तरह से यदि कोई भी questions आपका आता है तो आप solve कर सकते हो ठीक है ना चलिए इसको note करेंगे ठीक है चाहे तो आप e to the power 10x को आगे भेज सकते हो आईसा करते हैं दोलों साथ कर देंगे तो प्यारे बच्चों यह हो जाएगा y इसके साथ कर जाएगा तो यह हो जाएगा आपका 10x-1 और यहाँ पर देखे के c e to the power 10x से डिवाइड वाद ऊपर चला जाएगा ती तुदी पावर क्या हो जाएगा माइनस 10x ऐसे भी लिख सकते हैं तो दोलों फॉर्मेट में आप जो भी आपको अच्छा लगे है ना ऐसे भी आपको जो अंसर सुन्दर लगता है वही लिखना चाहिए कि के ना चल टू लोग एक्स डिवाइड वा एक्स कंडिशन दिया हुआ है कि वाई जब एक्स का वेलू वल तो य का वेलू क्या हो जागा जीरू देन फाइंड वाइन एक्स बराबरी यह तो आपका सबसे पहले हम लोग इसका सुलूशन करते हैं ठीक है ना यह बांडरी कंडिशन द एक्स हाना डिवाइड वा एक्स ऐसा करते हैं एक्स स्क्वाइड से थ्रूवर्ट हम लोग डिवाइड कर दे हैं प्यारे बच्चों आपका हो जागा यह यहां पर देखो आपका हो जागा एक्स स्क्वाइड से आपने डिवाइड किया तो यह हो जागा तो आपका लॉग X X as square से डिवाइड कर रहे होती यानि यह क्या हो जागा आपका देखो यहां पर x q हो जागा clear रहना तो यह आपका आप compare कर लिजिए यह पी है यह पियारे बच्चो आपका q है clear रहना तो यहां पर यह आपका lingering क्या है y है तहलों के integrating factor निकालेंगे बताए यहां से देखो आपका इंटीगेटिंग फेक्टर आजागा e to the power यह 2 बाहर 1 by x का होजागा 2 log x ठीकर नहीं इस 2 को अंदर भेज दो तो क्या होगा log x का क्या यहां से आजाएगा x स्कॉर यहां से आजाएगा x स्कॉर यहां इंटीगेटिंग फेक्टर आपका निकल गया x स्कॉर आप देखें स्वलूशन क्या होगा प्यारे बच्छो श्लूशन हो जाता है y into integrating factor equal to y into integrating factor equal to q q का value है आपका 2 log x divided by x q multiply x square ठीक है ना dx plus c आप यहां से देखें फाइनल यहां लोग स्वलूशन की बात करेंगे यह हो जाएगा आपका x स्कॉर य इसकाल 2 आप देखें यहां से x स्कॉर इसके साथ जाएगा और 2 बाहर हो जाएगा integration के अंदर बचेगा log x divided by x होगा की नहीं होगा dx plus c clear है आप यहां पर यह दिए हम लोग प्यारे बच्चो आप इसको कैसे integrate करेंगे put कर दो क्या put करोगे log x को अपन t put करेंगे बतारी log x का differentiation 1 by x dx बनाबर क्या हो जाएगा dt आपको समझ में आ गया होगा x square 2 हाना देखें यहां पर क्या होजाता आपका t dt होगा की नहीं होगा प्लस यहां पर constant यानि यह हो जाएगा आपका x square y equal to 2 t square divided by 2 plus c 2 और 2 चला जाएगा x square y is equal to t square का value लग देंगे यह क्या होजाएगा आपका log x हाना log x का whole square plus c यह आपका general solution हो गया but question में आपका boundary condition दिया हुआ है तो क्या लगाएगे at x का value 1 तो y बराबर 0 लगाएगे तो क्या जाता यह 1 का square multiply 0 equal to यह देखिए log 1 इसका whole square plus c आप सबको पता यह 0 क्या log 1 0 यादि यहां से c का value आपका आगया प्यारे बच्चो 0 तो final solution इसमें c का value क्या करेंगे 0 रख देगे चलिए इसको note कीजिए आपने नोट कर लिया हुआ इधर तो प्यारे बच्चो आपका आप ध्यान रखिएगा उसके बाद पूछा जारा कि find the value of y where x is going to e इस पे हम लोग आ रहे हैं second part पे तो देखें तो आपका यह क्या हो जाएगा final solution आपका हो गया final solution आपका हो जाएगा x square y equal to आपका log x का whole square clear ना यह आपका हो जाएगा final solution because c is a 0 clear ना प्यारे बच्चो अब हमको final करना है कि when x बराबर e तो y का value रखिए क्या जाता e square into y यह हो जाएगा आपका log e और आप सबको पता है log e का value 1 होता है यह हो जाएगा e square y बराबर 1 यहां से आपका y बराबर हो जाएगा 1 by e square ठीक है प्यारे बच्चो यह हो जाएगा second part का answer इस तरह से यदि कि आपका linear differential equation का questions आएगा तो अब उमीद करते हैं कि आप बना लेंगे ठीक है प्यारे बच्चो चलिए इसको नोट पिज़े जल्दी से कि चलिए देखे प्यारे बच्चो दूसरा question है आपका डी वाइब डी एक्स प्लस वाइब कॉटेक्स सिंपल है यह फॉर में भी दिया हुआ है तो मतलब इसको आप लिखना चाहा हो तो आप डी वाइब डी यह प्यारे बच्चो आपका क्या होता है तो यहां पे हम आपको बता देते हैं को आप लिख सकते हो cos x divided by sin x f' x यानि minus sin बाहर ये minus cos x divided by sin x यदि याद होगा f' x divided नीची वाले का उपर differentiation होना चाहिए हो जाता है आपका क्या minus log sin x ठीके न प्यारे बच्चो इस minus को उपर करेंगे तो दिखें यहां पे यानी कोटेक्स का ओहो शौरी एक मेर प्यारे बच्चों सही है और याद नहीं रहे तो साइन का क्या होता है डिफ्रेंसेशन कौस होता है तो कहने का मतलब आपको फर्मुला याना चाहिए यहां से लगा देजिए तो क्या होता है यहां पे भी बेस होता है जब इस तरह का हो तो आपका डिरेक्ट यहां जो होगा वह उतर जाएगा तो देखें तो प्यारे बच्चों आपका सोलूशन क्या हो जाएगा सोलूशन इज वाई माल्टिप्ला इंटिगेटिंग फेक्टर साइन एक्स इक्वल टो क्यू क्यू का वैलू ए इपू दी पावर कॉस एक्स इंटो साइन एक्स दी एक्स पलस क्या हो जाएगा सिंपल इंटिगेशन है आप इसा करो कॉसेक्स को पूट करोगे तो डियर स्टुडेंट्स आपका हो जाएगा क्या हो जाएगा यहां पे देखिए अपन करते हैं कॉसेक्स को क्या पूट करते हैं टी पूट करेंगे दोनों से डिफ्रेंशल लो कॉसेक्स का होता है माइनस साइन एक्स डी एक्स इधर हो जाएगा डी टी उस माइनस साइन को उधर सरका दो तो sin x dx बराबर हो जाएगा minus dt तो प्यारे बच्चों आपका दिखिए क्या हो जाता है solution y sin x equal to यहाँ पे देखिए integration e to the power t आप यहाँ पे देखो sin x dx के जगा पे minus dt minus n bar dt plus c यहाँ जगा minus e to the power t अब यहाँ पे भालू रख देंगे क्या हो जाएगा y sin x equal to e to the minus e to the power t का वैलू क्या हो जाता है cos x plus c final answer हना इस तरीके से कोई भी यही questions आपका आता है उमीद करेंगे प्यारे बच्चों आप बना लोगे linear का इसमें कुछ questions हम लोग कुछ questions हम लोग प्यारे बच्चों क्या करेंगे next lecture में देखेंगे हना और आप देखेंगे next lecture में जहाँ पर हम लोग बात करेंगे बर्नौलीज equation का हना जहाँ पर हम लोग क्या बात करेंगे प्यारे बच्चों बर्नौलीज equation का बात करेंगे और आपका वहाँ पर कुछ और अच्छे से questions करेंगे जिसको प्यारे बच्चों हम लोग यहां पर करेंगे ठीक है ना चलिए तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ रहा होगा आज के लिए धन्निवाद